नमस्कार, आज मैं बात करने वाली हूँ ॐ क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र के बारे में। हाँ जी, ॐ क्लीं कृष्णाय नमः जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट मंत्र है। ये मैंने पहले भी बताया था और आज तक मैं इस मंत्र को करती हूँ और हमेशा मुझे इसका पॉजिटिव रिजल्ट ही आया। इसका मैं रीज़न आपको बताती हूँ। ये कृष्ण भगवान का मंत्र है ॐ क्लीं कृष्णाय नमः, ठीक है। अब जो क्लीम, जो बीज मंत्र है, ये खुद इटसेल्फ, ये जो बीज मंत्र है ये एक मैग्नेट है, ये एक चुंबक है। चुंबक कैसे होता है? कोई भी चीज को आकर्षित कर लेता है, ठीक है, एकदम से इमीडिएट। ऐसे में क्या होता है, जब आप इस मंत्र का जाप कर रहे होते हो और उस वक्त जो भी आपका थॉट प्रोसेस उस वक्त चल रहा हो, चाहे फिर वो नेगेटिव हो या वो पॉजिटिव हो, उसको वो दस गुना चीज मल्टीप्लाई करके वो आपकी लाइफ में देता है। ये हकीकत है। इसीलिए कुछ लोगों के साथ वो चीज़ नेगेटिव होने लग जाती है, क्योंकि उस वक्त वो सिर्फ मंत्र करने के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन वो किसी पे नाराज़ होते हैं, वो किसी के बारे में उस वक्त नेगेटिव सोच रहे होते हैं, या उनके साथ कुछ ऐसा हुआ होता है तो वो जो वाक्य होता है उसको वो याद कर रहे होते हैं। तो जब आपको ये मंत्र जाप करना है तो आपको अपने आप को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रखना है। अपने आप को पॉजिटिव कैसे रखेंगे? मान लो कि जिस दिन आपका मूड ख़राब है तो उस दिन तो मैं बोलूँगी कि मंत्र का जाप करो ही मत, ठीक है, भले वो गैप आ जाए, मंत्र जब आप नहीं करोगे, क्योंकि वो नेगेटिव इफेक्ट आपको देगा ही देगा। तो ऐसे में बेटर है कि आप अपने आप को पहले शांत कर लो। अब आपको मंत्र जाप करना है उसी दिन, तो आप कैसे अपने आप को शांत करोगे? या तो थोड़ा नेचर में आप चले जाओ, थोड़ा सा आप कहीं पे भी टहल लो, पौधों को देख लो, थोड़ा सा म्यूजिक आप सुन लो, पानी थोड़ा सा पी लो या शरबत बना के पी लो, गहरी सांस लो, गहरी सांस छोड़ो, कैसे भी करके अपने आप को कूल डाउन करो, अच्छी बातों को याद करो, कुछ कॉमेडी सीन्स देख लो, ताकि जो आपका माइंड है वो पूरी तरह से पॉजिटिव हो जाए और जो नेगेटिविटी आपके मन में आ रही थी उसको आप ब्रेक कर सको। और नेगेटिव थॉट्स अगर आपके मन में बार बार आ रहे हैं तो आप मन में बोलोगे cut cut cut, delete delete delete. जैसे ही आप बोलोगे इमीडिएटली आप देखोगे कि वो जो नेगेटिव थॉट्स है आपको आना बंद हो जाएंगे। उसके बाद ये सारा प्रोसेस आप करोगे, फिर आप ये मंत्र जाप करोगे। अब इसमें यह भी पूछा जाएगा मुझे कि इस मंत्र जाप को कैसे करना है, कौन सी माला लेनी, कितना करना है। ये मैंने पहले भी बताया था कि आप लोगों को काउंटिंग पे ध्यान बिल्कुल भी नहीं देना है, क्योंकि अगर आप काउंट करते हुए मंत्र जाप कोई भी करते हो, ठीक है, कोई भी मंत्र जाप, चलो आपने मान लो कि एक सौ आठ आपको बोला है, आपने धन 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 एक माला कर दी एक सौ आठ, सारा ध्यान तो आपका वो माला पूरा करने में लगा होगा या वो काउंटिंग पे लगा होगा, तो मंत्र पे जो आपका कंसंट्रेशन हंड्रेड परसेंट होना चाहिए वो तो हुआ ही नहीं, क्योंकि मंत्र जाप हमारे साइकोलॉजिकल माइंड पे वो पूरी तरह से इफेक्ट करता है, वैसी एनर्जी वो हमारे अंदर क्रिएट करता है, उस तरीके के वाइब्रेशंस क्रिएट करता है। तो उसके लिए आपका कंसंट्रेशन हंड्रेड परसेंट केवल और केवल मंत्र पे होना चाहिए, ठीक है। मंत्र मन, मन में आप उसको बोलेंगे तो वो और अच्छा है, लेकिन आप उसको घर में भी बोल सकते हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं। सपोज आप घर के लिए कर रहे हो तो आप उसको जोर से भी बोल सकते हो, खुद के लिए कर रहे हो तो आप मन में बोल देना, ठीक है। या आप अगर मोबाइल पे सुनना चाहते हो तो ईयरफोन पे लगा के सुन सकते हो, लेकिन घर पे अगर आप करना चाहते हो कि पॉजिटिविटी लाना चाहते हो तो आप उसको जोर से चला सकते हो, खुद भी जोर से बोल सकते हो, लेकिन उस वक्त आपके वाइब्रेशंस बहुत अच्छे होना ज़रूरी है, तो ही उसका फल मिलेगा, नहीं तो उसका फल आपको नहीं मिलेगा। मुझे बहुत ऐसे क्लाइंट्स मिलते हैं, हम तो ये मंत्र करते वो मंत्र करते, इतनी सारी बड़ी लिस्ट मुझे बता देते हैं, ठीक है। अब ये क्या हुआ पता है, ये रोबोट की तरह हो गया, कंप्यूटर की तरह हो गया कि आपको किसी ने ये मंत्र बोला, किसी ने ये मंत्र बोला, किसी ने वो मंत्र बोला, बस आपको धन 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 धन, चलो आज का ये चेन मुझे पूरा करना है, जब तक मैं ये मंत्र जाप नहीं करूंगा मुझे वो चैन नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके वो रूटीन में बैठ चुका है। लेकिन एक्चुअल जो मंत्र करने का तरीका ये होता है कि आपका ध्यान सिर्फ मंत्र पे होना चाहिए, ये नहीं कि बोला है तो कंप्लीट आपको करना है। तो आप क्या करेंगे, एक टाइम निर्धारित कर लेंगे, दो मिनट, पाँच मिनट, इस तरीके से, या जब तक आपके मन से आवाज़ आए तब तक। कई लोग क्या करते, बहुत ज़्यादा करते चले जाते। अब आप ज़्यादा मंत्र जाप भी करोगे तो आपको अनईजी फील होगा, हीट बॉडी में बढ़ जाती है। खास तौर पे ॐ क्लीं कृष्णाय नमः अगर आप ओवर करते हो तो आप देखोगे कि आपको गर्मी बॉडी में हो रही है, हीट आपको क्रिएट हो रही है, गला आपका सूख रहा है अपने आप ही। तो आपको जितना आपको लगता है ना उतना ही आप कीजिए। मैं बोलती हूँ भले दस बार कीजिए, लेकिन उसको आप अच्छे से कीजिए, वो ज़्यादा मायने रखता है। अगर आपको लग रहा है उसके बाद भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, पानी आप ज़्यादा पीजिए, जितना हो सके आप दिन में जब भी कोई भी मंत्र जाप आप करते हैं ना, तो पानी पीने की क्वांटिटी आप अच्छी कर लीजिए, पानी आपको ज़्यादा पीना है। बहुत बार ऐसा होता है कि मंत्र करने के बाद आपकी बॉडी में हीट बढ़ जाती है, ऐसा होता है कई लोगों के साथ, सबके साथ नहीं होता। तो मैं वही वापस से कहना चाहूँगी कि जब भी आप मंत्र करें पूरा ध्यान से करें, कोई डायरेक्शन पे इसमें लेना देना नहीं है, ये पर्टिकुलर आसन पे बैठूँ, कौन से डायरेक्शन में बैठूँ, आप रोबोट नहीं हो। मेन आपकी एनर्जी यहाँ पे मायने रखती है, आपका कनेक्शन भगवान के साथ मायने रखता है, आप मंत्र कितना ध्यान से बोलते हो वो मायने रखता है, तो ही तो वो असर करेगा। नहीं तो होता है ना कि अरे मैं तो कितने सालों से, मैं तो अभी मुझे रिसेंटली एक केस आया था, सोलह साल से मैं मंत्र जाप कर रहा हूँ, लेकिन मैं वहीं का वहीं हूँ, क्योंकि वो बस बोलने के लिए बोल रहे हैं।
तो ऐसे नहीं होता, उसका रिजल्ट आपको ज़ीरो ही आएगा। भले आप कम करें लेकिन उसको अच्छे से करें। पूरे दिन में आप कभी भी कर सकते हैं, सुबह उठते भी कर सकते हैं, मन में तो आप कभी भी बोल सकते हो, भगवान को तो आप कभी भी याद कर सकते हो, है ना। उसका थोड़ा ना कोई टाइम फिक्स होता है कि हाँ आप ये टाइम से ये टाइम पे करोगे या आप नहा के आओगे तो ही भगवान को याद करोगे, ऐसे थोड़ी ना होता। मन से तो आप कभी भी भगवान को कर सकते हो, लेकिन अगर आप माला लेके कर रहे हो तो आपको नहा के करना है, फिर आपको पीरियड्स में नहीं करना। अगर माला से लेके आप करना चाहते हो, बहुत लोगों की आदत होती है कि नहीं हमें माला से ही करना है। अब माला से अगर करना है तो कोई भी माला आप ले सकते हो, ऐसा कुछ भी रूल नहीं है। लेकिन सबसे जो बेस्ट होती है इसमें वो होती है स्फटिक की माला, क्रिस्टल की माला, अगर आप लेना चाहते हो। लेकिन मैंने आज तक माला नहीं ली, मैं मन से ही बोलती चली जाती हूँ। किस्सा भी आपको बताती हूँ। बहुत वक्त से आ, किसी के साथ बात नहीं हो रही थी। आ, मेरी एक फ्रेंड है जिन्होंने मुझे अप्रोच किया था, और उन्होंने मुझे अप्रोच किया था कि मैं, ये जो मेरी फ्रेंड है और एक उनकी भी फ्रेंड थी, उनसे मेरी बात नहीं हो पा रही है, बहुत वक्त से वो नाराज़ है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है और मुझे दूर दूर तक आसार नहीं दिखाई दे रहे कि वो अब मुझसे बात करेगी। उसने मुझे ब्लॉक भी कर दिया है और मैं चाहती हूँ कि वो मुझसे बात करे। तो ऐसे में तब मैंने उनको ॐ क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का जाप बताया। मैंने बोला आप क्या करना, फ्रेंड का नाम ले लेना या मन में उसके बारे में सोच लेना और एक इमेजिनेशन माइंड में लेके आना कि आप दोनों गले लग रहे हो और वापस से अपना हाथ हैंडशेक कर रहे हो, या पुरानी अगर आपको यादें हो हैप्पी मोमेंट्स उसको आप याद कर लेना और उसके बाद आप ये ॐ क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का जाप करना जितनी देर मर्जी आए, चाहे तो सुबह उठते कर लो, रात को सोने से पहले कर लो, जब भी मन करे आप कर लो, जब आपको लगे कि आप पॉजिटिव एनर्जी में हो और शांत हो और कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, ऐसे वक्त पे आप ये कर लो। आई थिंक हार्डली तीन या चार दिन हुए होंगे, सामने से बात हो गई, सामने से कॉल आ गया, जो कि अनएक्सपेक्टेड था। और मुझे उसने बहुत बार थैंक यू बोला कि ये तो मुझे दूर दूर तक उम्मीद दिखाई नहीं दी थी बिल्कुल कि ऐसा भी कुछ हो जाएगा, और वाकई में मेरे लाइफ में वो मैजिक हो गया। मैंने बहुत कोशिश की थी, वाया वाया बात करने की भी कोशिश की थी, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि ये मंत्र इतना मैजिकल है, ये सच में काम करता है। जब आप ये मंत्र करते हो और ऐसे में उस व्यक्ति के बारे में आप सोचते हो ना, तो एक तरह से आपकी टेलीपैथी वो होने लग जाती है। टेलीपैथी कैसे काम करती है? कई बार हम बोलते हैं ना, अरे मैं तो तुमको अब भी याद कर रहा था, तेरी लंबी उम्र है, देख तूने मुझे कॉल किया। होता है कि नहीं? क्योंकि आपने उसको, व्यक्ति को सच्चे मन से आपने उनको याद किया। बस वही चीज़ यहाँ पे भी रिलेट करती है। अगर आप सच्चे मन से मंत्र जाप करते हो और उन व्यक्ति को आप अच्छे मोमेंट्स को याद करते हुए ये मंत्र जाप करते हो, तो वो एनर्जी वहां पे भी पहुंचेगी। आत्मा का आत्मा से तो कनेक्शन होता ही है ना।
तो ये आप ज़रूर से कीजिएगा। अगर आपके लव मैरिज में प्रॉब्लम है, कोई आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ है, यहाँ तक कि आपको पैसे में दिक्कत है, तो भी ये मंत्र आपको हेल्प करेगा। उसमें आपको क्या इमेजिन करना है, मैं बहुत ज़्यादा वेल्दी हो गया हूँ, मैं बहुत ज़्यादा पैसे वाला हो गया हूँ, मेरा बहुत सुंदर सा घर बन गया है। आप कार लेना चाहते हो, आप घर लेना चाहते हो, आप शादी करना चाहते हो, आप कर्ज से मुक्त होना चाहते हो। इनफैक्ट मैं बोलूँगी ए टू जेड आपकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम्स हो, यहाँ तक कि अगर आपको रात को नींद भी नहीं आ रही ना, ये ट्राई करना। ये मैं बहुत बार कोशिश करती हूँ, बहुत बार नींद नहीं आती, हार्डली मुझे लगता है दो या तीन बारी ओम क्लीम कृष्णा नमः मंत्र बोलती हूँ, नींद आ जाती है। तो इतना वो आपको रिलैक्स भी करता है। लेकिन उसका करने का जो तरीका मैंने आपको बताया, इस तरीके से आपको करना है। आप लेटे लेटे आंख बंद करके भी बोल सकते हो, आप उस वक्त कृष्ण भगवान को याद कर सकते हो, है ना, सोते हुए आप इस तरीके से कीजिएगा। तो मतलब कोई भी आपको प्रॉब्लम्स है उसमें आपको पॉजिटिव प्रेजेंट टेंस में वो चीज़ के बारे में सोचना है। अगर उस पिक्चर को आप इमेजिन कर सको तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप मन में सिर्फ बोल दो और उसके बाद अपना ये मंत्र जाप शुरू करो। पहले पानी भी अच्छे से पी लो, अपने आप को रिलैक्स कर लो, फिर मंत्र जाप करना। ये नहीं कि आप ऐसे ही बैठ गए, चलो चलो फटाफट टाइम होने वाला है, मुझे फिर बहुत सारे काम करने, चलो फटाफट ये मंत्र पूरा कर लूँ। नहीं, ऐसे करोगे कभी वो मंत्र का पॉजिटिव रिजल्ट आपको नहीं आएगा। पूरे दिन में कभी भी मौका मिले आप कीजिए, लेकिन अच्छे तरीके से कीजिए, है ना। उसमें फिर चाहे वास्तु दोष हो, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, वो सब निकल जाएगी। इसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ। क्या होता है, हम इस घर में, जिस घर में हम रहते हैं वहीं पे हम रोते हैं, वहीं पे हम गुस्सा करते हैं, लड़ाई करते हैं, अलग-अलग तरह के हमारे घर में लोग आते हैं, तो बहुत तरह की एनर्जी हमारे घर में हो जाती है। और वास्तु दोष भी अगर आपके घर में है तो अगर आप ये मंत्र जाप, चाहे फिर ओम क्लीम कृष्णाय नमः हो, चाहे फिर कोई भी हो, आप उसको चला के रखोगे तो आपके घर की एनर्जी बहुत अच्छी हो जाएगी। क्योंकि जो मंत्र जब आप चला के रखते हो तो वो जो एनर्जी है वो आपकी दीवारें घर की एब्जॉर्ब कर लेती है और उससे आप देखेंगे कि आपका घर का वातावरण बहुत अच्छा हो गया। यहाँ तक कि एक और चीज़ आपको बताती हूँ, ये मैंने आजमाया था, आई थिंक मैंने वन ऑफ द वीडियोस में मैंने ये बताया था। शमी का मेरा पौधा पूरी तरह से मुरझा चुका था, मुझे दूर दूर तक उम्मीद, इतनी सी मामूली सी आई थिंक टहनी बची थी, वो भी सूख चुकी थी। किसी ने मुझे घर में बोला कि इसको निकाल के फेंक दो, दूसरा ले आना। मेरा मन नहीं मान रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था कि नहीं मैं एक बार कोशिश करती हूँ, ट्राई करते हैं, क्योंकि देखो है तो पौधे में भी जान, तो ट्राई करती हूँ। आप बिलीव नहीं करोगे, रोज़ मैं ओम क्लीम कृष्णाय नमः मंत्र का ये जाप वहाँ पे पास में मोबाइल पे चला के रख देती थी, पौधे के आगे पानी भी देती थी, लेकिन ये मैं चला के भी रखती थी। हार्डली कितना पाँच मिनट के लिए मैं चलाती थी और उसको पौधे को देखती थी और बोलती थी I love you very much, आप बहुत अच्छे से ग्रो हो गए हो। आप बिलीव नहीं करेंगे इस बात को, आज कितना अरसा हो गया, बहुत अच्छे से, उल्टा पहले से भी अच्छे से वो और उभर के आया है, बहुत अच्छा शमी का पौधा मेरा बन गया है और मुझे देख के मेरा दिल खुश हो जाता है कि हाय अच्छा हुआ मैंने वो एक मिनट में फटाफट से फैसला किया और मैंने वो निकाला नहीं, मैं नया पौधा नहीं लेके आई, फिर से उसमें जान आ गई और बहुत सुपरबली अच्छे से ग्रो किया है। तो ऐसे अगर आपके घर में प्लांट्स नहीं ग्रो करते, बहुत लोगों की मुझे कंप्लेंट आती है कि तुलसी का जो पौधा है उनका नहीं अच्छे से उगता है, तो आपके घर के नेगेटिव वाइब्रेशंस होंगे, इसकी वजह से भी तुलसी का पौधा वो नहीं उग पाता है बराबर से, वो एकदम से वो झड़ जाता है या नहीं रह पाती है। तो ऐसे में पॉजिटिव वाइब्रेशंस आप देना शुरू करो अपने घर में भी और पौधों के भी आगे। कुछ ही दिनों में, इनफैक्ट मैं कहूँगी कि एक हफ्ते से 21 दिन में आप अपने घर पे चेंजेस देखने लग जाएंगे, आप अपने पौधों में चेंजेस देखने लग जाएंगे। यही मंत्र नहीं, कोई भी मंत्र में इतनी शक्ति होती है, पर क्लीम कृष्णाय नमः जो मंत्र है, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये मैग्नेट वाला मंत्र है, तो इसको आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, इसके बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएंगे जैसे ही आपके काम होने लग जाए तो। एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपकी ये वीडियो शेयर करने से बहुत लोगों की मदद हो सकती है। बहुत लोग हैं जो आज की तारीख में खर्च नहीं कर सकते, ये छोटे-छोटे उपाय घर में बैठे-बैठे आप फ्री ऑफ चार्ज कर सकते हो और इसके पॉजिटिव रिजल्ट आएंगे। क्योंकि कई लोगों की ऐसी साइकोलॉजी भी होती है कि हमने तो पैसा खर्च नहीं किया उपाय पे तो वो असर नहीं करेगा, लेकिन ऐसा होता है कि कई बार ऐसा बोलते हैं ना कि फ्री की वैल्यू नहीं होती, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर मैं यहाँ पे बता रही हूँ तो 24 साल के एक्सपीरियंस के बलबूते पे बता रही हूँ, आप इसको विश्वास के साथ कीजिएगा, ये काम करेगा। बहुत लोग हैं जिनको इससे मदद मिल सकती है, तो ये ज़रूर से वीडियो शेयर कीजिएगा उनके साथ, ठीक है। तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा। I wish you all the best and God bless you. Good night.